लो देखिए, इस वीडियो में अपन चेंज ओवर कॉन्टैक्ट के बारे में देखेंगे, ठीक है, जिसको आप फॉर्म सी कॉन्टैक्ट के नाम से भी जानते होंगे या फिर transfer contacts के नाम से भी जानते होंगे, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे आपको शुरू करता हूँ बताना। देखो, जो फॉर्म सी कॉन्टैक्ट होता है या चेंज ओवर कॉन्टैक्ट होता है, वो उसमें तीन लीड्स होती हैं, ठीक है ना। अब ये तीन लीड्स जो पड़ी है वो हर्मेटिकली सील्ड हो रखी है। हर्मेटिकली सील्ड मतलब कि मतलब कुछ ऐसी चीज में पड़ी है जो कि एयर टाइट है, ठीक है। अब देखो वो तीन लीड कौन कौन सी है। एक तो है कॉमन कनेक्शन, ठीक है ना, जो नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट और नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट के बीच में क्या है, कॉमन है। तो ये तो तीनों चीजें हैं वो हर्मेटिकली सील्ड हो रखी है, ठीक है। अब देखो उसका डायग्राम कुछ ऐसा सा है। सबसे पहला तो इसमें क्या पड़ा है, नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट, ठीक है। दूसरा है नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट, और एक इलेक्ट्रिकल कनेक्शन है जो नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट और नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट के बीच में क्या है, कॉमन है। देखो मैं आपको यहीं पे थोड़ा सा बताता हूँ, नॉर्मली का मतलब यहाँ पे ये होता है कि भैया जिस स्टेट में अपना कॉन्टैक्ट है ना वो उसी स्टेट में रहेगा, और कब तक रहेगा, जब तक कि कोई एक्सटर्नल चीज आके उसको इफेक्ट ना करे। तो देखो यहाँ पे जो इस चेंज ओवर कॉन्टैक्ट का जो इनिशियल या नॉर्मल पोजीशन होती है वो होती है नॉर्मल क्लोज कॉन्टैक्ट के साथ, क्लोज नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट के साथ, ठीक है ना। लेकिन जैसे ही कोई एक्सटर्नल फैक्टर आएगा और वो इसको इफेक्ट करेगा, जैसे कि एनर्जाइजिंग, ठीक है ना, रिले के अंदर, तो ये क्या होगा, कॉन्टैक्ट जो है नॉर्मली क्लोज से हटेगा और नॉर्मली ओपन पे आएगा, ठीक है। चलो इसके बारे में और देखते हैं थोड़ा सा, आपको मेरे हिसाब से इतनी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख रखा है फॉर्म सी कॉन्टैक्ट या अपना चेंज ओवर कॉन्टैक्ट, वो किस किस का कॉम्बिनेशन है। एक तो नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट जिसको अपन फॉर्म ए कॉन्टैक्ट भी बोलते हैं, दूसरा कॉमन कॉमन कनेक्शन है कॉमन टर्मिनल, दूसरा नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट जिसको अपन फॉर्म बी कॉन्टैक्ट भी बोलते हैं। तो इन ती, तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन इसको अपन ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं, एनओ नॉर्मली क्लोज, कॉमन और नॉर्मली, सॉरी एनओ मतलब नॉर्मली ओपन, कॉमन और नॉर्मली क्लोज। इसको अपन फॉर्म सी को अपन सी ओ बोल देते हैं, सॉरी चेंज ओवर, या फिर फॉर्म सी को अपन सी ओ बोल सकते हैं, चेंज ओवर, ठीक है। तो देखो मैंने जैसे कि आपको बताया था नॉर्मली का क्या मतलब होता है, तो मैंने क्या बोला, किसी जो अपना कॉन्टैक्ट है वो किसी पोजीशन में पड़ा है तो वो उसी पोजीशन में ही रहेगा जब तक कि कोई एक्सटर्नल चीज आके उसको इफेक्ट नहीं कर दी। और जैसे कि मैंने आपको ऊपर भी बताया था, नॉन एनर्जाइज स्टेट या इनिशियल स्टेट में ये नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट के साथ रहेगा, लेकिन जैसे ही अपनी कॉइल क्या हुई, एनर्जाइज हुई, ठीक है, जैसे ही अपनी कॉइल एनर्जाइज हुई, ये जो कॉमन टर्मिनल है वो किसके साथ कनेक्शन बताए बनाएगा, नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट के साथ, ठीक है ना। और जैसे ही अपन ने इसको वापस से डी एनर्जाइज किया, ये वापस से कॉन्टैक्ट अपनी इनिशियल पोजीशन में चला जाएगा, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से आप ये नॉर्मली क्लोज और normally sorry change over contact के बारे में समझ गए होंगे, और इसका नाम भी समझ गए होंगे कि चेंज ओवर इसको नाम क्यों दिया, क्योंकि कॉमन टर्मिनल जो कॉमन कनेक्शन है वो कभी नॉर्मली क्लोज के साथ होता है डी एनर्जाइज स्टेट में, और एनर्जाइज स्टेट में नॉर्मली ओपन के साथ होता है, ठीक है ना।
अब देखो ये जो एनर्जाइजिंग आएगी वो आएगी किसमें, वो आएगी देखो इस कॉमन टर्मिनल में। देखो यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिख रखी है, जो इनपुट या फिर एनर्जाइजिंग आएगी वो आएगी कॉमन टर्मिनल में। तो देखो मैंने यही चीज़ यहाँ पे लिख रखी है, the common terminal is use to give input to the contact. जो इनपुट आना है वो किसमें आना है, कॉमन टर्मिनल में। और ये देखो मैंने थ्योरी लिख रखी है, ये वाली चीज़ मैंने आपको समझाई थी। अब देखो जो इनपुट आएगा वो कैसे आएगा, या तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो कॉइल में करंट पास करके, ठीक है ना, तो अपने कॉमन टर्मिनल में क्या आएगा, इनपुट आएगा, या फिर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो परमानेंट मैग्नेट से, ठीक है ना। तो ये दो ये दो अपने पास हैं पॉइंट के, मतलब इनसे अपना क्या आएगा, इनपुट आएगा, ठीक है ना। और जैसे ही अपनी मैग्नेटिक फील्ड रिमूव होगी, जैसे ही अपना डी एनर्जाइज होगी कॉइल, ठीक है ना, तो वापस से अपना जो कॉन्टैक्ट है वो कहाँ पे चला, किसके साथ चला जाएगा, नॉर्मली क्लोज्ड के साथ, जैसे कि मैंने आपको बताया था। जैसे ही एनर्जाइज हुई, जैसे मैंने आपको बताया था, जैसे ही एनर्जाइज हुई नॉर्मली ओपन के साथ हुई, जैसे ही डी एनर्जाइज डी एनर्जाइज होगा वापस से किसके साथ चला जाएगा, नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट के साथ। तो ये मैंने थ्योरी भी यहाँ पे पूरी लिख रखी है, आप इसको रीड कर सकते हो या कॉपी कर सकते हो, ठीक है ना। अब देखो इसके यूज़ क्या है। देखो ये कॉन्टैक्ट है ना, फ्रिक्वेंटली यूज़ होते हैं इलेक्ट्रिकल स्विचेस और रिले में, ठीक है। अब देखो इसका बहुत ही आसान सा अपने पास कारण है जो अपन ने देख लिया। देखो कॉन्टैक्ट तो अपने पास दो है, लेकिन टर्मिनल कितने हैं, तीन ही है। देखो यहीं पे यही चीज लिख रखी है, because the common contact element provide a mechanical economical method of providing a higher contact count, ठीक है ना। तो मैकेनिकली ये जो ये जो टर्मिनल है या जो कॉन्टैक्ट है अपना, ये क्या है, मैकेनिकली इकोनॉमिकल है, ठीक है ना। और देखो एक नोट और देखो, अगर ये सिंगल रिले के साथ है, ठीक है ना, तो इसको अपन चेंज ओवर स्विच बोलते हैं, यहाँ पे एस पी डी टी बोलते हैं, ठीक है ना। एस पी डी टी मतलब single pole single pole double throw. तो देखो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पोल तो अपने पास क्या है, सिंगल है, यही कॉन्टैक्ट तो चेंज होता है, लेकिन थ्रो कितने हैं, दो हैं, एक बार नॉर्मली क्लोज के साथ और एक बार नॉर्मली ओपन के साथ। तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, S P D T contact, single point single pole double throw, ठीक है ना। तो ये था इसके बारे में, चेंज ओवर कॉन्टैक्ट के बारे में। Thank you.